हाय दोस्तों, मैं हूं आपके साथ तन्वी, मेरे साथ है दर्शिका। आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से Inside News में। हम आपके लिए बिग बॉस से जुड़ी तमाम खबरें लाते ही रहते हैं। आपको पता ही होगा कि बिग बॉस इस बार बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग आ रहा है और इतिहास में बिग बॉस की पहली बार ऐसा हुआ है कि घर के अंदर बहुत सारे मेहमान आए हैं। मेहमान इन अ सेंस घर वालों के भी घर वाले आए हैं। ये पूरा फैमिली वीक चल रहा है और चार पाँच दिन के लिए ऐसी खबरें आ रही हैं कि चार पाँच दिन के लिए घर वाले घर के अंदर रहेंगे। लेकिन दर्शिका, जो ये हो रहा है, हमने देखा कल Himanshi khurana आई हैं, Asim Riaz का कनेक्शन बनकर, फिर हमने देखा कि जो SiddharthShukla के लिए आज vikas Gupta आने वाले हैं। तो ये जो पूरी चीज़ें हमने देखी, उसमें जो इंटरेस्टिंग बात निकल कर एक और चीज़ आई है वो ये है कि जो Shehnaaz के भाई हैं Shehbaaz, वो ये बोलते नजर आते हैं सिद्धार्थ को और चेतावनी भी देते हैं कि Paras माहिरा से दूर रहना। तो इस पे तुम्हें क्या कहना है?
हाँ, जैसे अभी फैमिली वीक चल रहा है तो उस टाइम पे Shehnaaz के भाई आते हैं Shehbaaz, उनका केक लेके। उस टाइम बहुत ही एक्साइटेड होती हैं अपने भाई को चार महीने बाद देख के। शो में जैसे देखा गया है कई बार उनके नाम का जिक्र किया है Shehnaaz ने और काफ़ी एक्साइटेड थी उनसे मिलने के लिए और वो चाहती भी थी कि अगर इस बार कोई घर से आए तो Shehbaaz आए।
हाँ।
तो जैसे वो घर में आते हैं उन्होंने सबको एक किनारे कर दिया, मतलब जैसे Paras के पीछे ही पड़ गए हों। और वो कहीं ना कहीं जैसे Paras जब उनके फादर आए थे Shehnaaz के, तो उस टाइम पे Paras ने मजाक बनाया था उनका कि इसका बाप ऐसे बोल के चला गया, तो वो चीज़ें उन्होंने बाहर, हाँ सलमान ने भी गुस्सा किया था और बताया, लेकिन Shehnaaz ने उन्हें फिर भी माफ़ कर दिया और उसके बाद उनसे ठीक से बात करने लग गई थी।
हम्म। हाँ। जिसपे सलमान ने भी गुस्सा किया। हम्म।
और कई उनके पापा भी ये चेतावनी देके गए थे कि Paras से दूर रहना और Paras का नाम भी मत लेना।
Paras का मुंह।
उसके बाद भी Shehnaaz कहीं ना कहीं मतलब ठीक है कोई बात नहीं, मेरे बापू ऐसे बोलते हैं, ये सारी चीज़ें बोल के और भूल गई।
हम्म। हाँ।
लेकिन फिर भी जैसे उन्होंने बाहर देखा होगा इस चीज़ के बारे में, लेकिन बहुत गलत था Paras का ये एटीट्यूड जो उन्होंने मतलब उनके फादर को बोला।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है उनके भाई जो आए हैं तो उन्होंने सोचा है कि इस बार तो इसे छोड़ना ही नहीं है और उन्होंने घर में आते ही एकदम लगा दी है उनकी।
बिल्कुल।
जैसे एक मतलब promo में देखा था मैंने कि एक लिविंग मतलब लिविंग रूम में पहले बैठे रहते हैं, उसके बाद बेडरूम में जाते हैं सब लोग, तो वहाँ पे हिमांशी और आसिम बैठे होते हैं, Shehnaaz होती हैं, Paras खड़े होते हैं।
हम्म।
तो उस टाइम पे Shehbaaz बोलते हैं कि इनको ना एक हाथ चाहिए ऐसे रखने के लिए, और कहीं ना कहीं मतलब वो टॉन्ट मारते हैं वो माहिरा को लेके। और हाँ, पहले Shehnaaz थी जब स्टार्टिंग में वो आए थे तो Shehnaaz के ऊपर हाथ रख के ऐसे घूमते रहते थे, तो वहीं उसके बाद माहिरा मिल गई।
हाँ, कि एक सहारा चाहिए ऐसे। राइट। अब माहिरा है।
माहिरा को पूरे सीज़न में इन्होंने अपने साथ ही रखा है और कुछ भी होता है तो उन्हें कई बार बोलते हैं कि इस तरीके से मैं नहीं लेता, उसके बाद भी उन्हें मना लेते हैं और सब कुछ उनका लेट गो हो जाता है कि हाँ ठीक है चलो।
हाँ। बिल्कुल।
उसके बाद अब जैसे जैसे Shehbaaz ने बोला कि तुम बहुत ना मतलब तुम्हारे जो ये नाइट सूट है बहुत फेमस है और इसमें उनका मजाक बनाते हैं कि तुम ये इतना अतरंगी सा इंसान कहाँ से आया।
हाँ, बिल्कुल।
उस टाइम पे उनका मुंह बन जाता है Paras का कि इस तरीके से ये मुझे बोल रहा है। वहीं जब ये सिद्धार्थ और Shehnaaz भी बैठे होते हैं तो उस टाइम पे ये बोलते हैं Shehbaaz कि यहाँ पे जो माहिरा और Paras हैं वो तुम दोनों को दूर करना चाहते हैं, तुम्हारे मतलब कुछ भी होता है तो जब लड़ाइयाँ होती हैं तो बोलते हैं इससे बात मत कर, छोड़ दे इसको इसके हाल पे। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी घर में आके वो चीज़ें बताते हैं जो Paras उनके साथ करते हैं। ये चीज़ें इस टाइम सिद्धार्थ को भी समझ में आ रही हैं। और उन्होंने ये भी बोला कि तुम बाहर जाओगे अगर तुम देखोगे ना गेम तो तुम्हें समझ आएगा कि Shehnaaz ने कितना साथ दिया है तुम्हारा, हर जगह वो तुम्हारे साथ खड़ी रहती है।
देखोगे।
लेकिन अगर लड़ाई झगड़ा कुछ भी होता है तो उस टाइम पे Paras और माहिरा तुम्हें बोलते हैं कि रहने दे उसको, जैसे वो कर रही है उसको करने दे और मत बोल इतना। और ये मैं हमने भी कई बार देखा है टीवी पे दिखाया जाता है कि जिस तरीके से मतलब Paras बोलते हैं, और जैसे अभी जब धक्का धक्का दिया था, धक्का दिया था तो उस टाइम पे शेफाली, शेफाली और Paras ने बोला था कि ये ऐसे करती है, इससे बात क्यों करता है, अब बात मत कर लियो।
अभी लड़ाई हुई थी तब भी। अब बात मत कर लियो।
उसके बाद बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बोली कि मतलब इसको छोड़ दे, इससे बात मत कर। तो मुझे ऐसा लगा कहीं ना कहीं मतलब जिस तरीके से Paras और माहिरा ये मतलब इनकी दोस्ती है बट बाहर कुछ और ही जा रहा है, लेकिन आ, Paras जो सिद्धार्थ और Shehnaaz का रिश्ता है, जो Sidnaaz बने हुए हैं ये इनके उनको लोग बहुत पसंद कर रहे हैं और इनकी क्यूट केमिस्ट्री जो लोगों को है बहुत अच्छी लगती है। और कोई किसी ने भी आज तक आके ये नहीं बोला कि ये दोनों कपल लग रहे हैं या फिर मतलब बहुत गंदा खेल रहे हैं, मतलब इस तरीके इसके आड़ में कहीं कुछ और ही लग रहा है, मतलब आज तक किसी ने आके नहीं बोला। तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इस बात से थोड़ा चिढ़ जाते हैं Paras कि हमारे रिलेशन को ऐसा बोलते हैं। और इसी वजह से माहिरा ने एक बार सिद्धार्थ को किस भी किया था कि अब मैं इसे किस कर रही हूँ, इसको हक कर रही हूँ, अब देख लो, अब बना लो कोई जोड़ी कि हमारी जोड़ी बन जाए।
अब बना लो, हाँ।
तो मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं इन दोनों की जोड़ी से, Sidnaaz की जोड़ी से Paras और माहिरा चिढ़ते थे और इसी वजह से ही कहीं ना कहीं ये बोलते थे कि इन दो इससे दूर रहो, कोई नहीं छोड़ दो इसको इसके हाल पे। कई बार देखा गया तो वही चीज़ उनके भाई आके घर में बोलते हैं। तो अब देखते हैं कि क्या होता है, कितना समझ में आता है सिद्धार्थ को और कितना साथ देती हैं सना इसमें उनका।
वेल गाइस, आज के लिए बस इतना ही। हम आपके लिए बिग बॉस से जुड़ी तमाम खबरें लाते रहेंगे, लेकिन आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इस चीज़ का सिद्धार्थ पर कोई असर पड़ने वाला है या नहीं। क्या वो Paras और माहिरा के साथ अपना रिश्ता ख़त्म कर देंगे? आपको क्या लगता है? हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और आप हमारे पेज को फेसबुक पर भी फॉलो करना मत भूलिएगा।